यह कहावत तो हम बचपन से ही सुनते आ रहे हैं कि एक अनार और 100 बीमार। यह कहावत ऐसे ही नहीं बनी है। इसका अर्थ होता है कि अनार इतने औषधीय गुणों से भरपूर होते हैं कि इसके सेवन से सैकड़ों बीमारियां ठीक हो जाती हैं। लेकिन आज हम बात करेंगे कि high blood pressure control करने में अनार का सेवन कितना उपयोगी है और अनार का सेवन कब करना ज़्यादा फायदेमंद होता है और किन लोगों को अनार खाने से बचना चाहिए। नमस्कार दोस्तों, ABC health tips YouTube channel में आपका हार्दिक स्वागत है। अगर आप पहली बार हमारी ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ मैं आयुर्वेदिक और घरेलू इलाज से संबंधित अच्छी अच्छी वीडियो हमेशा पोस्ट करता रहता हूँ। क्या आप जानते हैं कि 100 ग्राम अनार में 236 मिलीग्राम पोटेशियम होता है? इसके अलावा यह हमारे हृदय के स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभकारी होता है। हीलिंग फूड्स नाम की किताब के मुताबिक अनार रक्त वाहिकाओं को नरम रखने में मदद करता है, यानी कि ये हमारे ब्लड कैपिलरीज को सॉफ्ट रखता है। हीलिंग फूड्स नामक इस किताब में यह भी कहा गया है कि अनार में पाए जाने वाले पॉलीफिनॉल नामक तत्व हमारी धमनियों को लचीली रखने में मदद करते हैं, जिससे हमारा ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है और हृदय संबंधी बीमारियों और स्ट्रोक का खतरा भी बहुत कम हो जाता है। अनार में भरपूर मात्रा में antioxidant पाए जाते हैं जो बैड कोलेस्ट्रॉल यानी कि लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन के लेवल को कंट्रोल में रखते हैं। इस बैड कोलेस्ट्रॉल की मात्रा अगर शरीर में ज़्यादा हो जाए तो हार्ट से संबंधी अन्य बीमारियां भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं। अनार बहुत ही पौष्टिक फल है। अनार में पाए जाने वाले तत्व हार्ट को हेल्दी रखने में मदद करते हैं। इसमें कई ऐसे विटामिन और मिनरल्स होते हैं जो ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में मदद करते हैं। अनार खाने से ब्लड सर्कुलेशन सही रहता है। फल या फिर जूस के रूप में अनार का सेवन करने से शरीर में ब्लड फ्लो सही रहता है, क्योंकि अनार आयरन से भरपूर होता है जो हीमोग्लोबिन को मेंटेन रखता है। इसका सेवन करने से हार्ट में ब्लड फ्लो अच्छा होता है, जिससे ऑक्सीजन की कमी नहीं होती है। antioxidant होने के कारण अनार के सेवन से शरीर में फ्री रेडिकल से लड़ने की क्षमता बढ़ जाती है। अनार इंसुलिन सेंसिटिविटी को बेहतर करता है। ऐसे में डायबिटीज रोगियों के लिए इसका सेवन फायदेमंद हो सकता है। आइए अब जान लेते हैं कि किस समय अनार का सेवन करना सही रहता है। आपको बता दूं कि सुबह के समय अनार का सेवन करने से शरीर को बहुत फायदा मिलता है। अनार में शुगर और विटामिन भरपूर मात्रा में होते हैं जो शरीर को स्वस्थ रखने में मदद करते हैं। ऐसे में अनार के फायदे लेने के लिए सुबह ब्रेकफास्ट में इसे जरूर शामिल करें। आइए अब जान लेते हैं कि किन लोगों को अनार के सेवन से बचना चाहिए। जिन लोगों का ब्लड प्रेशर लो रहता है उन्हें भी अनार का सेवन नहीं करना चाहिए। अगर आपको स्किन एलर्जी की समस्या है तो आपको अनार का सेवन नहीं करना चाहिए। ऐसे में अगर आप स्किन एलर्जी होने पर अनार का सेवन करते हैं तो आपके शरीर पर लाल चकत्ते हो सकते हैं। अनार की तासीर ठंडी होती है। इसका सेवन इन्फ्लुएंजा और खांसी से परेशान लोगों को भी नहीं करना चाहिए। ऐसे लोग अगर अधिक मात्रा में अनार का सेवन करते हैं तो उन्हें संक्रमण बढ़ने का खतरा बढ़ जाता है। और कब्ज और एसिडिटी की समस्या से परेशान लोगों को भी अनार का सेवन नहीं करना चाहिए। अनार का अधिक सेवन करने से पाचन तंत्र बिगड़ सकता है।
इसके लिए जिन लोगों को गैस की समस्या रहती है उन्हें भी अनार नहीं खाना चाहिए। अगर आपको स्किन एलर्जी या पाचन संबंधी कोई परेशानी न हो तो आप अनार के नियमित सेवन से अपने high blood pressure को कंट्रोल में कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि हमारी ये छोटी सी जानकारी आपके लिए जरूर हेल्पफुल रही होगी। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो आप हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करके कमेंट बॉक्स में अपनी राय दें। इसी तरह की और भी वीडियोज मैं आपके लिए लाता रहूंगा। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।